नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आज आप देख रहे होंगे मैं गाड़ी में हूँ, चूँकि दिल्ली से बाहर हूँ, थोड़ा सा किसी काम से आया था और वो तो आपको पता ही है पिताजी हॉस्पिटल में हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा मामला बिजी हो गया है। और आज केवल माफ़ी चाहूँगा कि केवल एक वीडियो आएगा, वो भी यही एक अपडेट का वीडियो होगा और आज पूरे दिन में कोई वीडियो नहीं आ पाएगा क्योंकि टाइम नहीं मिल पा रहा है आज, और तो आपका रेगुलर वीडियो कल से आएंगे। चलिए आज के अपडेट की बात करते हैं। देखिए, एक तो BONE, शिबेरियम और हू एक्सचेंज, इसमें भी कुछ हुआ है, और आपका helio स्टेकिंग प्लेटफॉर्म साहब, यहाँ भी कुछ ना कुछ हुआ है। तो चलिए वन बाय वन बात करते हैं। पहले तो लेते हैं हम जो है आखिर ये ट्रेंड क्यों कर रहा है शिबेरियम और आपका BONE, दोनों ही देखिए आप कल से जो है ट्रेंड कर रहे हैं, क्योंकि मैं कल से ही इनको फॉलो कर रहा हूं और मैं देख रहा हूं कि कल से ये काफ़ी ट्रेंड किए जा रहे हैं और अच्छी खासी हाइप बनी हुई है। और मैंने आपको कहा भी था एक वीडियो अपना अभी रिसेंटली कल या परसों में आपको परसों शायद वीडियो दिया था मैंने BONE के ऊपर आपका, मैंने बाइंग की थी। तो देखिए मैंने zero point zero eight zero dollar पर बाइंग की थी और आज की डेट में उसका प्राइस जीरो पॉइंट नाइन जीरो जो है उसका प्राइस अभी चल रहा है। तो मैंने आपसे कहा था कि एक डॉलर से जिस दिन नीचे आएगा मैं बाइंग करूंगा, और मैंने की, और आज प्रॉफिट में भी हूँ, लेकिन अभी मैं बुक नहीं करूँगा, मेरा थोड़ा सा ये लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस है। तो कुल मिला के कहीं ना कहीं प्रॉफिट हो रहा है, तो मुझे लेकिन अभी इतना नहीं चाहिए, मैं इसके आगे के लिए होल्ड करके रखूँगा। लेकिन यहाँ कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि आप पैसा वहीं लगाइए जहाँ आपको थोड़ी वो उम्मीद नज़र आती है। दूसरा, पैसा वही लगाइए जो आप खोने की दम रखते हैं, क्योंकि cryptocurrency है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो शिबेरियम और BONE दोनों ही ट्रेंड कर रहे हैं। दूसरा, BONE के बारे में एक न्यूज़ और निकल रही है कि शायद कुकॉइन पे लिस्ट हो रहा है। देखिए अभी कहीं से कोई कंफर्मेशन नहीं है कि एक्सचेंज ने अभी ऐसी कोई कंफर्मेशन दी हो या Shiba Swap की तरफ से ऐसी कोई कंफर्मेशन हो, तो वो चीज़ अभी नहीं है। लेकिन जो भी है एक ऐसी न्यूज़ निकल रही है, तो शायद मे भी हो सकता है इसकी हाइप बन रही हो। तो ये तो देखने वाली बात है, ये बात की बात है, देखेंगे क्या होता है उसमें, ऐसा कुछ हो पाता है या नहीं हो पाता है। लेकिन अभी जितना मार्केट डाउन है उस हिसाब से अभी चांस कम लग रहा है। लेकिन एक्सचेंजों के पास वॉल्यूम नहीं है, इसकी प्लस पॉइंट मैं आपको बताता हूँ, उसको ध्यान से सुनिए। एक्सचेंजों के पास वॉल्यूम नहीं है, क्यों? जितने लोग हैं अभी जो इन्वेस्टर हैं वो क्या कर रहे हैं, अपना फंड निकाल के और डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म पे लेके जा रहे हैं। इस वजह से एक्सचेंजों को देखिए वॉल्यूम चाहिए। एक्सचेंजों के पास जब वॉल्यूम नहीं आएगा, उनके पास ट्रेडिंग नहीं हो रही होगी, तो फिर क्या होगा, वो वो भाई बेकार हो जाएंगे, दिवालिया हो जाएंगे वो तो ऐसे। तो इसलिए वो देखिए अब लिस्ट करेंगे, चाहे वो आ, मार्केट कैसा भी हो। एक यही ट्रेंड देखिए अब चलने वाला है कि जो है उनको मजबूरी में लिस्ट करना पड़ेगा अगर उनको वॉल्यूम चाहिए तो। और कू कॉइन तो आपने देखा था पीछे एपीआर भी जो है अच्छा खासा दे रहा था, उसके ऊपर सीजे binance ने भी काफ़ी ट्वीट वगैरह किए नेगेटिव कि एपीआर ज़्यादा देने वालों का कोई भरोसा नहीं, जो भी है खैर वो उन्होंने फिर बाद में डिलीट भी किया। तो उस वजह से देखिए अब एक्सचेंज लिस्टिंग करेंगे, तो अब ये कब होगा ये नहीं कह सकता, अभी कंफर्म नहीं है। लेकिन हाँ, शिबेरियम और BONE दोनों ही ट्रेंड कर रहे हैं। अगली न्यूज़ लेते हैं हम जो है YFII, ये एक जो है डीफी फाइनेंस का है और इसने जो है लगभग 40% का एक अच्छा खासा पंप मारा है। और देखिए मुझे जैसे ही टाइम मिला था मैंने जो इसको अपने उसको टेलीग्राम पर इसको शेयर भी किया था। तो देखिए मैंने कहा वीडियो तो जब बनेगा तब बनेगा, लेकिन मैं इसको एक तरह से शेयर कर दूँ। तो इसने जो है 40% का ट्वेंटी फोर आवर में उछाल मारा है। तो आप एक बार इसको देख सकते हैं कि आखिर इतना उछाल क्यों है। देखिए डिटेल में तो अभी मैं भी नहीं बता पाऊंगा क्यों, मेरे पास अभी इतना टाइम नहीं है, क्यों मैं एक्चुअली दिल्ली से बाहर हूँ और आप देख रहे हैं गाड़ी में हूँ और वो पिताजी के सिलसिले में ही हूँ। <clears throat> तो एक बार आप बाई एफ आई आई को इसको चेक जरूर कीजिएगा आखिर इसमें क्या चल रहा है। एक न्यूज़ आपकी कल चल रही थी, काफ़ी ट्रेंड भी कर रही थी, वो था रेगुलेशंस को लेके इंडिया में। देखिए साहब, वीडियो बनाने के लिए कुछ भी, एक साल पुराना वीडियो उठा के अब रख दिया, क्या मतलब है? कम से कम उसको देखते तो सही आखिर क्या है। मुझे कल ही पता चल गया था, चाहता तो मैं ये अपडेट कर सकता था, लेकिन मैंने केवल उसको ट्विटर पे डाल के छोड़ दिया था। मैंने उसके बारे में कुछ ज़्यादा चर्चा भी नहीं की, ना उसके बारे में ज़्यादा कुछ लिखा। लेकिन क्या था, कल वो ज़्यादातर हमारे भाइयों ने उसको काफ़ी वीडियो बना के उसको शेयर किया, अरे रेगुलेशंस आने वाले हैं ये वो। देखिए वो काम हो रहा है, वो एक अलग मैटर है, रेगुलेशंस की बात चल रही है और हो भी रहा है, लेकिन वो जो वीडियो रखा गया वो एक साल पुराना था। अभी जो सेशन शुरू हो रहा है पार्लियामेंट का, वो देखिए अपना 7 दिसंबर से शुरू हो रहा है और उसमें कहीं भी अभी ऐसा कोई अपना, देखिए पहले जिन जिन मैटर पे, जिस बिल पे चर्चा होती है उसको बाकायदा लिस्टिंग होती है, तो उसमें cryptocurrency अभी कहीं भी नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि इस सेशन में भी उस पर कोई चर्चा होगी। अगर चर्चा होगी तो मुझे लगता है शायद बजट सेशन में, जहाँ तक मुझे लगता है, क्यों वहाँ पर टैक्सेस वगैरह की और इसके साथ जो भी चर्चा होगी मतलब बजट सेशन में हो सकता है, लेकिन इस विंटर सेशन में फिलहाल नहीं है, क्योंकि वहाँ पर कुल जो है अभी 16 ही बिल उन्होंने लिस्ट किए हैं जिन पर चर्चा होनी है। तो कुल मिला के अभी तो ऐसी कोई बात है नहीं, लेकिन हाँ बीच में कोई क्वेश्चन आंसर टाइप का कुछ हो जाए तो कह नहीं सकते। लेकिन वो वीडियो एक साल पुराना है, तो आप प्लीज़ इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि ये फेक न्यूज़ है एक तरह से देखा जाए तो, वो केवल वीडियो बनाने के लिए लोगों ने वीडियो बना दिया। अगला लेते हैं हम साहब, अगला टॉपिक है हमारा हू एक्सचेंज। देखिए मुझे तो नहीं लगता कि हम इंडियन में से कोई हू एक्सचेंज को यूज करता है, लेकिन अगर कोई करता भी है तो देखिए मैं आपको एक चीज़ बताऊं, उन्होंने अपनी वेबसाइट को एक तरह से डिलीट कर दिया है और क्या कहेंगे उसको, विड्रॉल, एक तरह से crypto विड्रॉल उन्होंने बैन कर दिया, एक तरह से स्टॉप कर दिया, पॉज कर दिया है। और इसका कोई भी उन्होंने अभी तक ऐसे खुल के क्लैरिफिकेशन दिया नहीं कि आखिर ऐसा क्यों किया है, और अगर किया है तो टेम्परेरी किया है या परमानेंट किया है, या ये कब तक उसको रीओपन करेंगे, ऐसा कोई कंफर्मेशन नहीं है। क्योंकि ये जो स्टेप उठाया गया ना, ये गलत था कि आप वेबसाइट को ही डिलीट कर दिया, वो गलत था। और बाकी अब crypto भी अभी विड्रॉ क्या कहते हैं स्टॉप है, तो आगे क्या होगा कह नहीं सकते। लेकिन अगर कोई उसको यूज करता है तो प्लीज़ अलर्ट रहिए। मैं केवल आपको सूचना दे सकता हूँ, लेकिन मैं यूज नहीं करता हूँ और मुझे लगता भी नहीं कि शायद हम इंडियन में इसको यूज करता हूँ, लेकिन फिर भी हो सकता है कोई करता हो। तो इसलिए मैं तो यही चाहूँगा कि आप थोड़ा सा इस पर ध्यान दें कि आखिर ऐसा क्या है भाई, क्यों हुआ है ऐसा। तो और डिटेल में अगर आप चाहते हैं तो एक बार कमेंट कीजिएगा, मैं डिटेल में इसको जो है दिल्ली पहुँच के आपको इसकी सूचना देता हूँ।
अगला है helio एंकर, ये हैक हुआ और वही ए बी एन बी सी अपना हैक हुआ था और अच्छा खासा बवाल हुआ और दो चार दिन उस पर न्यूज़ चली और बंद हो गई। अब नंबर है helio का। देखिए साहब, ये भी B N B chain based staking platform है, यानी अब यहाँ जो एक पॉइंट वाली बात है वो है क्या स्टेकिंग प्लेटफॉर्म भी अगर हैक होने लगे तो हमारी क्या स्टेकिंग भी खतरे में पड़ जाएगी, क्या ऐसा होगा? लेकिन भाई जब helio हुआ है तो मे बी फिर तो कुछ भी हो सकता है। आपका चाहे नॉर्मल सी ई एक्स में यानी सेंट्रलाइज एक्सचेंज में है, चाहे स्टेकिंग में है, या भाई कह नहीं सकते, तो कुछ भी हो रहा है। अब helio को भी जो है हैकरों ने एक तरह से हैक किया है और आप ये मान लीजिए लगभग एक लाख तिरासी हजार A B N B C token जो है उन्होंने एक्वायर कर लिए। बहुत होता है भाई इतना। अब यहां क्या हो रहा है कि ये बी एन बी चेन को कहीं ना कहीं टारगेट किया जा रहा है। मे बी देखिए, एक तो सीजे binance ने बहुत ज़्यादा नेगेटिव बोल बोल कर अपने लिए वो कहते हैं दुश्मनी पैदा कर ली, तो अब टारगेट किया जा रहा है बी एन बी को। देखिए वो भी बी एन बी चेन पे ही वर्क कर रहा था अपना एंकर जो हैक किया, और ये helio भी जो है स्टेकिंग प्लेटफॉर्म है, ये ये भी बी एन बी चेन पर ही वर्क कर रहा है और एक लाख तिरासी हजार ए बी एन बी टोकन्स को एक्वायर किया किन्ने, हैकर्स ने। अब ये और उन्होंने विड्रॉ भी अच्छा खासा कर लिया, लगभग जो है पंद्रह मिलियन डॉलर का उन्होंने एक तरह से ड्रेन भी कर दिया। तो ये नहीं समझ में आ रहा कि ये सब क्या हो रहा है, कभी भी वो कुछ भी हो जाता है, कोई भी चीज़ हैक हो जाती है। एंकर हुआ, उसके बाद helio हो गया, और दोनों के दोनों बी एन बी चेन के एक तरह से लपेटे में आ रही है। तो अब यहाँ थोड़ा सा आपको अलर्ट रहना पड़ेगा कि भाई कुछ भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है, आप ये नहीं कह सकते कि हाँ यहाँ सब कुछ ठीक है। तो देखिए ये तो थी एक छोटी छोटी सारी अपडेट जो अभी चल रही थी। आज संडे भी है तो आप एंजॉय कीजिए, बाकी ऐसा और कोई खास अपडेट है नहीं। बाकी देखिए मार्केट तो अपना वही बोरिंग चल रहा है, सत्रह हज़ार डॉलर के आसपास अपना बीटीसी चल रहा है, और ना ऊपर ना नीचे, थोड़ा सा ऊपर जाता है थोड़ा सा नीचे आता है, यही सब चल रहा है। बाकी ये कहोगे कोई बहुत बड़ी अपडेट्स ऐसी आई निकल के, वो नहीं है। तो आप, मैं तो यही कहूँगा कि अगर आप देखिए, हम बॉटम को नहीं जानते और ना ही बॉटम ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि यहाँ पर जो जितना मार्केट अभी नीचे आ गया है और उससे और ज़्यादा कितना जाएगा भाई, थोड़ा बहुत और चला जाएगा। लेकिन मैंने आपको एक अपनी स्ट्रेटजी पहले भी बताई थी कि अगर मैं कोई इन्वेस्टमेंट करूंगा अभी इस टाइम पर, तो मैं ये मान के चलूंगा कि मेरा बीटीसी जो है दस हज़ार डॉलर तक भी चला जाएगा तो नो प्रॉब्लम। मैं तो ये मान के चलता हूँ कि बीटीसी जो है दस हज़ार डॉलर आज की डेट में ही है। तो अब अगर मान लीजिए यहाँ मैंने अगर कोई बाइंग की है, जैसे अभी पीछे मैंने आपको BONE का कहा कि मैंने BONE लिया है, अगर यहाँ से बीटीसी दस हज़ार डॉलर चला भी जाता है तो नो प्रॉब्लम, क्यों मैं पहले से ही मेंटली प्रिपेयर हूँ कि दस हज़ार तक जाएगा, नो प्रॉब्लम। तो भाई बीटीसी दस हज़ार तक जाएगा तो जो भी टोकन्स हैं, अल्ट कॉइन जितने भी हैं, वो सब सब नीचे जाएंगे। लेकिन क्या कि मेंटली पहले से प्रिपेयर हूँ, तो इसलिए आपसे भी यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपका कोई मन है, कोई दिल है बाइंग करने का, तो ये चीज़ ज़रूर दिमाग में बिठा के करें कि अगर बीटीसी दस हज़ार डॉलर तक भी जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। क्यों? अगर वो जाएगा तो प्राइस नीचे जाएगा, हर एक कॉइन का जाएगा। इसलिए बाकी देखिए, इन्वेस्ट करना ना करना ये हंड्रेड परसेंट आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि पैसा आपका है तो सोचना भी आपको पड़ेगा। और मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि किसी भी यूट्यूबर के कहने से पैसा मत लगाइए, केवल आप नॉलेज हासिल कीजिए। तो देखिए मर्जी आपकी है, क्या करना है क्या नहीं करना है, इन्वेस्ट करना है नहीं करना है, तो डिसीजन आप लीजिए, और लेकिन सोच समझ के लीजिए, एक अच्छा डिसीजन लीजिए और एक प्रॉफिट वाला डिसीजन लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।